फिनाले के बेहद ही करीब पहुँच चुका है कलर्स का बहुचर्चित रियालिटी शो बिग बॉस दो दिन बाकी रह गए है फिनाले में दो दिन में ये पता चल जाएगा कि आखिर कौन होगा इस शो का विजेता कौन होगा वो प्रतिभागी जो अपने हाथों में लेकर जाएगा बिग बॉस की ट्रॉफी लेकिन इसी बीच कुछ ऐसा होगा जो दर्शकों को कर देगा हैरान घर में मौजूद सभी सदस्यों के सामने एक बड़ी समस्या उस वक्त खड़ी हो जाएगी जब उनके सामने पैसो से भरा सूट केस रखा जाएगा अब हर किसी के दिवाग में यही चल रहा होगा कि क्या ये सूट केस लेकर शो को छोड़ दिया जाए या फिर टिके रहा जाए और बिग बोस की ट्रॉफी को साथ में ले जाए जाए हर बार की तरह इस बार की सीजन में भी सल्मान खार फाइनलिस्ट के सामने पैसो से भरा सूट केस रखेंगे और जो भी इस सूट केस को जूज करेगा वो हो जाएगा घर से सीधा बाहर सोशल मीडिया पर इस तरह के कयास लगाय जा रहे थे कि शायद रोमिल वो सदस्य होंगे जो ये बैग लेकर घर से बाहर आ सकते हैं लेकिन अब एक और सदस्य का नाम साथ में आया है जो ऐसा कर सकते हैं दरसल बीदे एपिसोर में दीपक करनवीर के साथ इसी मसले पर चर्चा करते हुए नजर आये थे जिसके बाद ये कयास लगाए जाने लगे हैं कि हो सकता है दीपक ठाकुर की वो सदस्य हो जो सूटकेज लेकर घर से बाहर आ जाए वेला बसल में ऐसा फॉन करता है इसका बता वक्त आने पर ही चलेगा टेलविजन जगत से जुड़ी ताजातरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि आप तक पहुशता रहे हमारा हर लेटिस्ट अपडेट